Welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है। आज रविवार है, इसलिए आज आपको मिलेगा जीवनी, और जीवनी में मिलेगा आपको सुषमा स्वराज की जीवनी पर आधारित डिक्टेशन। स्पीड रहेगी वही सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ और एक सौ दस शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। तो जिस भी स्पीड की आप लिखते हो आप लिख सकते हैं, उसकी टाइमिंग मेंशन कर दी जाएगी कमेंट बॉक्स में, तो आपको इससे सुविधा होगी कि कौन से स्पीड कब बोली गई है। तो उसके पहले जिनको भी आउटलाइंस की आवश्यकता हो वो आउटलाइंस देख सकते हैं, और जिन्हें आउटलाइंस की आवश्यकता ना हो वो डायरेक्ट डिक्टेशन लिख सकते हैं, जिस भी स्पीड के वो डिक्टेशन लिखते हैं। क्योंकि ये जीवनी है इसलिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है, इसलिए आउटलाइन ज़रूर देखें और ज़रूर बनाने का प्रयास करें, फिर उसके बाद डिक्टेशन लिखें। एक बार में नहीं आता है तो फिर दोबारा डिक्टेशन लिखें, आउटलाइंस देखें, फिर डिक्टेशन लिखें एंड फिर वीडियो को प्ले करके फिर से मैचिंग करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले आउटलाइंस। इसमें आया है सुषमा स्वराज जी। तो सुषमा स्वराज के लिए स, स और म लिखा है। स्वराज के लिए श्व का आंकड़ा, फिर र और ज, और जी के लिए या तो आप इसी में जी लगा सकते हैं या फिर उसके जस्ट बगल में एक ज का, ज का लगा सकते हैं, यानी ज बना सकते हैं, तो वो जी पढ़ा जाता है। इंदिरा गांधी, ये कल वाले डिक्टेशन में भी मैंने बताया था। तो इंदिरा गांधी के लिए नौ को बड़ा करेंगे और ग और नौ केवल लिखेंगे तो गांधी हो जाएगा, और के बाद का रूल जो Steno Helpline पे हमने बताया था वो यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। मोदी सरकार के लिए मैंने कई बार बताया था, मोदी सरकार, मुलायम सरकार, ममता सरकार और ये सब जो सरकारें होती हैं वो सब की मैंने बताई थी एक आउटलाइन अलग से। तो अगर आपने नहीं देखा तो इसमें मोदी सरकार आया है, तो ये देख लीजिए। मोदी सरकार के लिए म लिखेंगे और स को बड़ा करेंगे तो स और र को बड़ा करेंगे तो सरकार पढ़ा जाता है, ये मैंने बताया है। लेकिन अगर आप नहीं बनाना चाहते वो सरकार, तो आप इस प्रकार से सरकार बना सकते हैं, श र क में र का आंकड़ा। तो आप जिस भी स्पीड या फिर जैसे भी बनाते हो वो लिख सकते हैं। चूल्हे चौके में, चूल्हे के लिए इसमें ऊ की मात्रा, इसलिए च में ल का आंकड़ा लगा के लाइन कट करके लिखेंगे ताकि ऊ की मात्रा जुड़ जाए। चूल्हे हो गया। एंड चूल्हे के लिए हमने केवल च और ल लिखा है, अगर आप चाहें तो इसमें ह भी लगा सकते हैं तो चूल्हे हो जाएगा। एंड चौके के लिए मैंने जस्ट बगल में च लिख दिया है और इसमें मे जोड़ दिया है। अगर आप चाहें, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो च ल और जस्ट ह भी ऊपर की तरफ लगा सकते हैं तो वो अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन मुझे ये लगा तो इसलिए मैंने ये लिख दिया था। नेक्स्ट प्रथम कार्यकाल में, प्रथम की आउटलाइन होती है, फिक्स आउटलाइन होती है, ऋषिलाल वाले बुक में दी गई है। प्रथम के लिए प्र और म, तो ये प्रथम हो गया। और कार्यकाल के लिए क में र का आंकड़ा, फिर क में ल का आंकड़ा और में न को कट करेंगे तो भी म पढ़ा जाता है। और लेकिन में अगर आता है तो ने या में, में तो वो छोटा होता है ना कि बड़ा होता है, तो आप इसका विशेष ध्यान रखें। विदेश मंत्री, तो विदेश के लिए व का आंकड़ा, फिर द, फिर श का सर्किल एंड डैश लगा के मंत्री के लिए हम म और र लिखते हैं। प्रधानमंत्री के लिए प में र का आंकड़ा, फिर म और र लिखते हैं। अब आता है कैबिनेट मंत्री, तो कैबिनेट के लिए हम केवल क और ब लिखते हैं एंड जैसे मंत्री लिखेंगे म और र वैसे ही लिख देंगे। नेक्स्ट है सुप्रीम कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट मैंने दो तीन आउटलाइन सुप्रीम कोर्ट की बताई थी जो आप सुटेबल लगे आप लिख सकते थे, लेकिन यहाँ पे मैंने अभी एक ही बताया है, सौ श और प में र का आंकड़ा, म और क को छोटा, क में र का आंकड़ा लगा के क को छोटा करेंगे तो वो ट जुड़ जाएगा, तो सुप्रीम कोर्ट। फंस गए थे, फंस के लिए फ श लिखेंगे एंड उसी में य बना देंगे, गए हो जाएगा। और थे, थे के लिए मैंने सेकंड स्थान पर बिंदी लगाई है ताकि एक ही मात्रा अच्छे से डिफ्रेंशिएट हो सके। समर्पित था, समर्पित के लिए श म प में र का आंकड़ा और त का आंकड़ा, फिर था के लिए तो केवल थ लिखते हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक दल, राष्ट्रीय, अब राष्ट्र के लिए मैंने कई बार बताया था आपको, एक तो र श में स का सर्किल, फिर ट, ट में र का आंकड़ा, या फिर केवल र श ट लिख सकते हैं। तो राष्ट्रीय स्वयं के लिए श व लिखा है हमने, और सेवक के लिए श व, और संघ के लिए संघ, जैसे संघ और सिंह लिखते हैं। हाँ, संघ और सिंह में केवल अंतर इतना है कि संघ हम घ ऊपर की तरफ, ये जो कट किया हमने ऊपर की तरफ किया है और उसमें हम नीचे की तरफ करते हैं। तो ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का शॉर्ट था। तो नेक्स्ट है, दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको भी ये आ जाएगा, क्योंकि ये ऐसे वर्ड्स हैं जो बार बार आते ही रहते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी जी, ये जब भी डिक्टेशन आता है अटल बिहारी जी के बारे में तो हमने ये आउटलाइन ज़रूर बताई होगी आपको। अटल बिहारी के लिए ट और ल लिखते हैं और बिहारी के लिए ब से कट कर देते हैं, वाजपेयी के लिए भी ब से कट कर देते हैं। अब इसमें जी आया है तो जी के लिए जस्ट बगल में ज लिख देंगे। राजनीतिक विज्ञान, राजनीतिक जैसा कि राजनीतिक लिखते हैं, र लाइन के ऊपर लिखते हैं और न और क, तो ये राजनीतिक पढ़ा जाता है। एंड डैश लगाकर विज्ञान के लिए ग और न का आंकड़ा लगा दिया हमने, तो वो हो गया है राजनीतिक विज्ञान। नेक्स्ट है पंजाब यूनिवर्सिटी से, तो पंजाब की फिक्स आउटलाइन सिटी की मैंने बताई थी, प न और ज और ब, और यूनिवर्सिटी की भी एक होती है, आप ये याद कर लीजिए, ये मैंने कई बार बताया होगा, य और श ट यूनिवर्सिटी, और से तो आप जानते ही हैं लास्ट में से या में जोड़ते हैं तो शे के लिए श का सर्किल जोड़ दिया है। चंडीगढ़ में, तो चंडीगढ़ की आउटलाइन मैंने यहाँ पे बताई है, च और ड और ग में र का आंकड़ा, गढ़, गढ़ के लिए ग ड नहीं लिखे, गर लिखते हैं और डैश लगाकर ये में जोड़ दिया है, में छोटा बनता है। हिंदी स्पीकर पुरस्कार, हिंदी की आउटलाइन होती है नीचे की तरफ ह, और स्पीकर के लिए श और क लिख दिया है, सॉरी हिंदी स्पीकर के लिए श और क, और पुरस्कार के लिए प में र का आंकड़ा, फिर श और क, तो ये हो गया पुरस्कार, तो हिंदी स्पीकर पुरस्कार। नेक्स्ट है यूनिवर्सिटी कलर अवार्ड से, से अब आप कहेंगे कि ये तो आउटलाइन हो गई, से और मे को मैं क्यों जोड़ रही हूँ, क्योंकि आप जोड़ना सीख सकें कि मे और से और ता आता है तो उसे कैसे जोड़ते हैं। तो यूनिवर्सिटी के लिए य, श और ट, यूनिवर्सिटी एंड कलर के लिए क में ल का आंकड़ा और फिर अवार्ड के लिए व और उसमें बड़ा करेंगे तो र जुड़ जाएगा एंड ड और से के लिए लास्ट में स का सर्किल लगा दिया हमने। बयानबाजी प्रतियोगिता, बयानबाजी के लिए ब, य और न, यानी हम हमने बयान को पूरा लिखा है और बाजी के लिए वाजी भी लिख सकते हैं व और जी के लिए स का सर्किल बनाया है। प्रतियोगिता के लिए प्रति ग और त का आंकड़ा लगा दिया है। जूझना पड़ा था, तो जूझना के लिए ज, झ और न का आंकड़ा और प से कट करते हैं तो वो पड़ा पड़ा जाता है और था तो ये हो गया था। दिल का दौरा पड़ने के कारण, तो दिल का दौरा ये हम एक साथ लिख सकते हैं, द में ल का आंकड़ा, फिर क के लिए क लिखा है हमने और दौरा के लिए द में र का आंकड़ा लगाया है। उसमें द में ल का आंकड़े में आप देख रहे होंगे कि डिस्टेंस ज़्यादा है और द में र के आंकड़े के लिए डिस्टेंस कम है, तो इसलिए आप पहचान सकते हैं। तो ये हो गया दिल का दौरा। पढ़ने का प और न ही केवल लिखते हैं और के कारण का जो रूल हमने बताया था वो यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। सर्वश्रेष्ठ कैडेट, तो सर्वश्रेष्ठ कैडेट के लिए सर्वश्रेष्ठ की भी आउटलाइन होती है, सर सिर्फ शुरू सर्व शुरू खूबसूरत खूबसूरती, ये जो आउटलाइंस होती हैं। तो सर्वश्रेष्ठ के लिए अष्ट का चाप लगा देते हैं और कैडेट के लिए क ड और जस्ट बड़ा करेंगे तो उसमें ट जुड़ जाएगा, तो कैडेट हो गया। और नेक्स्ट है व्यस्त रहा करती थी, तो कुछ आउटलाइंस छूट गए थे, यानी होने के बाद भी कुछ आउटलाइन रह गए थे, तो स्टार्टिंग से मैंने देखा है, तो ये स्टार्टिंग वाले ही आउटलाइंस है। व्यस्त रहा करती थी, चूल्हे चौके में व्यस्त रहा करती थी ये था, तो व्यस्त के लिए ब व य लिखेंगे और इस्त का चाप एंड र को बड़ा करेंगे तो रहा और क में र का आंकड़ा कर और ती के लिए त लिखा है हमने और थी के लिए थ लिख दिया है। अब ई की मात्रा से डिफ्रेंशिएट हो सके इसलिए हमने तीसरे स्थान पर बिंदी लगाई है। घोषित किया गया था, तो घोषित के लिए घ श और त लिखेंगे पूरा, और किया कम क्या किया का सब चिन्ह होता है किया, और गया के लिए अगर बीच में आता है तो केवल य का सर्किल बनाते हैं, सॉरी य केवल लिखते हैं, य का आंकड़ा और था हमने जोड़ दिया है। एसी बालाजी मेमोरियल, तो एसी के लिए श बनाया है, बाली के लिए ब में ल का आंकड़ा, मेमोरियल के लिए म म और ल लिखा है मेमोरियल। अब घोषणा प्रतियोगिता में एक साथ लिखा है, घोषणा के लिए घ श का सर्किल, फिर न, प्रतियोगिता के लिए प्रति ग और त का आंकड़ा, और मे के लिए हमने न को कट कर दिया है तो वो मे हो गया है। तो ये तो रही आउटलाइंस की। अगर आपको दोबारा आउटलाइंस देखने की आवश्यकता पड़े तो आप दोबारा से भी लिख, लिख देख सकते हैं और लिख सकते हैं। तो अब बढ़ते हैं हम डिक्टेशन की तरफ, जो कि है सत्तर शब्द प्रति मिनट, यानी कि सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ और एक सौ दस शब्द प्रति मिनट। तो आप जो भी स्पीड लिखते हो आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। टाइम मेंशन कर दी जाएगी कमेंट बॉक्स में, आप वहां से देख सकते हैं कि कौन सी डिक्टेशन किस मिनट पे बोली गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद।
स्टार्ट। भारत में महिलाएं जिस समय घर के चूल्हे चौके में व्यस्त रहा करती थीं, उस समय हरियाणा के अंबाला की सुषमा स्वराज जी ने अपनी एक अलग पहचान बनाई थी। इंदिरा गांधी के बाद राजनीति में अपनी अलग पहचान बनाने वाली महिला नेताओं में सुषमा जी सबसे ऊपर रही हैं। सुषमा स्वराज ने राजनीति में जब जब कमान संभाली, उन्होंने अपनी पार्टी से अलग अपनी पहचान बनाई। मोदी सरकार के प्रथम कार्यकाल में वह विदेश मंत्री पद पर रहीं। इसके अलावा वो हरियाणा में सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री, सुप्रीम कोर्ट की वकील, दिल्ली की मुख्यमंत्री, नेता प्रतिपक्ष भी रह चुकी हैं। उन्होंने न जाने कितने भारतीयों को विदेशों से निकाला जो किन्हीं कारणों से बाहर के देशों में फंस गए थे। उनका कार्यकाल देश ही नहीं बल्कि मानवता को भी समर्पित था। सुषमा स्वराज जी का जन्म 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को अंबाला में हुआ था, जो कि उस समय पंजाब का हिस्सा था। उनके पिता का नाम श्री हरदेव शर्मा था, जो राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के सदस्य थे। इस वजह से उनके जीवन पर बचपन से ही संघ की विचारधारा का प्रभाव पड़ता रहा। उनके सबसे प्रिय नेताओं में अटल बिहारी वाजपेयी जी रहे हैं। सुषमा जी ने राजनीतिक विज्ञान और संस्कृत में स्नातक की डिग्री ली। इसके बाद उन्होंने चंडीगढ़ में पंजाब यूनिवर्सिटी से एलएलबी की प्राप्त की।
संघ के प्रभाव के कारण वो एक कुशल वक्ता थीं। कॉलेज के समय में उन्हें कुशल वक्ता का सम्मान मिलता रहा। हरियाणा के भाषा विभाग द्वारा आयोजित एक राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में सुषमा जी ने लगातार तीन वर्षों के लिए सर्वश्रेष्ठ हिंदी स्पीकर पुरस्कार प्राप्त किया था। साथ ही साथ तीन वर्षों के लिए उन्हें एसडी कॉलेज के एनसीसी का सर्वश्रेष्ठ कैडेट भी घोषित किया गया था। सुषमा जी एसी बाली मेमोरियल घोषणा प्रतियोगिता में पंजाब विश्वविद्यालय की हिंदी में सर्वश्रेष्ठ स्पीकर भी बनी और उन्हें वहाँ यूनिवर्सिटी कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया। सुषमा जी ने बयानबाजी प्रतियोगिता, बहस, गायन, नाटक और अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों में कई पुरस्कार अपने नाम किए थे। सुषमा जी ने गवर्नर के रूप में भी कार्य किया है। वे सन 1990 से दो साल तक मिजोरम की गवर्नर रहीं। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2004 तक संसद की सदस्य रहीं। सुषमा स्वराज जी के द्वारा किए गए कार्यों के चलते इन्हें दो बार सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार भी मिला है। वह पहली और अब तक की एकमात्र महिला सांसद हैं जिन्हें यह पुरस्कार मिला है। साल 2018 में सुषमा जी को किडनी से जुड़ी बीमारी से जूझना पड़ा था। 10 दिसंबर को दिल्ली के एम्स में सुषमा जी का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ। किसी असंबंधित डोनर ने उन्हें किडनी दी और यह सर्जरी सफल रही। दिल का दौरा पड़ने के कारण 6 अगस्त 2019 को सुषमा जी सदा के लिए चीर निद्रा में सो गईं।
सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है अस्सी शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। तो स्टार्ट करेंगे अस्सी शब्द प्रति मिनट। उसके पहले आप लोगों से अनुरोध है कि डिक्टेशन लिखने से पहले ज़रूर आप डिक्टेशन को लाइक ज़रूर किया करें, यानी लिखने से पहले आप लोगों का ये कर्तव्य बनता है कि आप एक लाइक बटन प्रेस ज़रूर किया करें, फिर उसके बाद आप डिक्टेशन लिखा करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अस्सी शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। भारत में महिलाएं जिस समय घर के चूल्हे चौके में व्यस्त रहा करती थीं, उस समय हरियाणा के अंबाला की सुषमा स्वराज जी ने अपनी एक अलग पहचान बनाई थी। इंदिरा गांधी के बाद राजनीति में अपनी अलग पहचान बनाने वाली महिला नेताओं में सुषमा जी सबसे ऊपर रही हैं। सुषमा स्वराज ने राजनीति में जब जब कमान संभाली, उन्होंने अपनी पार्टी से अलग अपनी पहचान बनाई। मोदी सरकार के प्रथम कार्यकाल में वह विदेश मंत्री पद पर रहीं। इसके अलावा वो हरियाणा में सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री, सुप्रीम कोर्ट की वकील, दिल्ली की मुख्यमंत्री, नेता प्रतिपक्ष भी रह चुकी हैं। उन्होंने न जाने कितने भारतीयों को विदेशों से निकाला जो किन्हीं कारणों से बाहर के देशों में फंस गए थे। उनका कार्यकाल देश ही नहीं बल्कि मानवता को भी समर्पित था। सुषमा स्वराज जी का जन्म 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को अंबाला में हुआ था, जो कि उस समय पंजाब का हिस्सा था। उनके पिता का नाम श्री हरदेव शर्मा था, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सदस्य थे। इस वजह से उनके जीवन पर बचपन से ही संघ की विचारधारा का प्रभाव पड़ता रहा।
उनके सबसे प्रिय नेताओं में अटल बिहारी वाजपेयी जी रहे हैं। सुषमा जी ने राजनीतिक विज्ञान और संस्कृत में स्नातक की डिग्री ली। इसके बाद उन्होंने चंडीगढ़ में पंजाब यूनिवर्सिटी से एलएलबी की प्राप्त की। संघ के प्रभाव के कारण वो एक कुशल वक्ता थीं। कॉलेज के समय में उन्हें कुशल वक्ता का सम्मान मिलता रहा। हरियाणा के भाषा विभाग द्वारा आयोजित एक राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में सुषमा जी ने लगातार तीन वर्षों के लिए सर्वश्रेष्ठ हिंदी स्पीकर पुरस्कार प्राप्त किया था। साथ ही साथ तीन वर्षों के लिए उन्हें एसडी कॉलेज के एनसीसी का सर्वश्रेष्ठ कैडेट भी घोषित किया गया था। सुषमा जी एसी बाली मेमोरियल घोषणा प्रतियोगिता में पंजाब विश्वविद्यालय की हिंदी में सर्वश्रेष्ठ स्पीकर भी बनी और उन्हें वहाँ यूनिवर्सिटी कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया। सुषमा जी ने बयानबाजी प्रतियोगिता, बहस, गायन, नाटक और अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों में कई पुरस्कार अपने नाम किए थे। सुषमा जी ने गवर्नर के रूप में भी कार्य किया है। वे सन 1990 से दो साल तक मिजोरम की गवर्नर रहीं। सन उन्नीस सौ अट्ठानबे से 2004 तक संसद की सदस्य रहीं। सुषमा स्वराज जी के द्वारा किए गए कार्यों के चलते इन्हें दो बार सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार भी मिला है। वह पहली और अब तक की एकमात्र महिला सांसद हैं जिन्हें यह पुरस्कार मिला है। साल 2018 में सुषमा जी को किडनी से जुड़ी बीमारी से जूझना पड़ा था। 10 दिसंबर को दिल्ली के एम्स में सुषमा जी का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ। किसी असंबंधित डोनर ने उन्हें किडनी दी और यह सर्जरी सफल रही।
दिल का दौरा पड़ने के कारण 6 अगस्त 2019 को सुषमा जी सदा के लिए चीर निद्रा में सो गईं। तो 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है 90 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। तो अब हम स्टार्ट करेंगे 90 शब्द प्रति मिनट। और डिक्टेशन लिखने से पहले हम ये बता दें कि अगर आपको डिक्टेशन थोड़ी सी टफ लगी हो तो कोई बात नहीं, आप डिक्टेशन को पुनः प्ले करके फिर से लिख सकते हैं डिक्टेशन, क्योंकि ये जीवनी डिक्टेशन है और इसे आप जितनी बार लिखेंगे उतना आपका ही बेनिफिट होगा। तो वीडियो को पुनः प्ले करिए और फिर से लिखिए अगर आप 80 की लिखते हैं तो, वरना जो 90 लिखते हैं वो यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। 90 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा 4 सेकेंड बाद। स्टार्ट। भारत में महिलाएं जिस समय घर के चूल्हे चौके में व्यस्त रहा करती थीं, उस समय हरियाणा के अंबाला की सुषमा स्वराज जी ने अपनी एक अलग पहचान बनाई थी। इंदिरा गांधी के बाद राजनीति में अपनी अलग पहचान बनाने वाली महिला नेताओं में सुषमा जी सबसे ऊपर रही हैं। सुषमा स्वराज ने राजनीति में जब जब कमान संभाली, उन्होंने अपनी पार्टी से अलग अपनी पहचान बनाई। मोदी सरकार के प्रथम कार्यकाल में वह विदेश मंत्री पद पर रहीं। इसके अलावा वो हरियाणा में सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री, सुप्रीम कोर्ट की वकील, दिल्ली की मुख्यमंत्री, नेता प्रतिपक्ष भी रह चुकी हैं। उन्होंने न जाने कितने भारतीयों को विदेशों से निकाला जो किन्हीं कारणों से बाहर के देशों में फंस गए थे। उनका कार्यकाल देश ही नहीं बल्कि मानवता को भी समर्पित था। सुषमा स्वराज जी का जन्म 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को अंबाला में हुआ था, जो कि उस समय पंजाब का हिस्सा था। उनके पिता का नाम श्री हरदेव शर्मा था, जो राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के सदस्य थे। इस वजह से उनके जीवन पर बचपन से ही संघ की विचारधारा का प्रभाव पड़ता रहा। उनके सबसे प्रिय नेताओं में अटल बिहारी वाजपेयी जी रहे हैं। सुषमा जी ने राजनीतिक विज्ञान और संस्कृति में स्नातक की डिग्री ली। इसके बाद उन्होंने चंडीगढ़ में पंजाब यूनिवर्सिटी से एलएलबी की प्राप्त की। संघ के प्रभाव के कारण वो एक कुशल वक्ता थीं। कॉलेज के समय में उन्हें कुशल वक्ता का सम्मान मिलता रहा। हरियाणा के भाषा विभाग द्वारा आयोजित एक राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में सुषमा जी ने लगातार तीन वर्षों के लिए सर्वश्रेष्ठ हिंदी स्पीकर पुरस्कार प्राप्त किया था। साथ ही साथ तीन वर्षों के लिए उन्हें एसडी कॉलेज के एनसीसी का सर्वश्रेष्ठ कैडेट भी घोषित किया गया था। सुषमा जी एसी बाली मेमोरियल घोषणा प्रतियोगिता में पंजाब विश्वविद्यालय की हिंदी में सर्वश्रेष्ठ स्पीकर भी बनी और उन्हें वहां यूनिवर्सिटी कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया। सुषमा जी ने बयानबाजी प्रतियोगिता, बहस, गायन, नाटक और अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों में कई पुरस्कार अपने नाम किए थे। सुषमा जी ने गवर्नर के रूप में भी कार्य किया है। वे सन 1990 से 2004 तक मिजोरम की गवर्नर रहीं। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2004 तक संसद की सदस्य रहीं। सुषमा स्वराज जी के द्वारा किए गए कार्यों के चलते इन्हें दो बार सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार भी मिला है। वह पहली और अब तक की एकमात्र महिला सांसद हैं जिन्हें यह पुरस्कार मिला है। साल 2018 में सुषमा जी को किडनी से जुड़ी बीमारी से जूझना पड़ा था। 10 दिसंबर को दिल्ली के एम्स में सुषमा जी का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ। किसी असंबंधित डोनर ने उन्हें किडनी दी और यह सर्जरी सफल रही।
दिल का दौरा पड़ने के कारण 6 अगस्त 2019 को सुषमा जी सदा के लिए चीर निद्रा में सो गईं। नब्बे शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। यहाँ पे है 1990 से दो साल तक, अब मैंने यहाँ पे बोल दिया है 1990 से 2004 तक, तो आप इस पे ध्यान दीजिएगा, मिस्टेक अगर काउंट करिएगा तो इसको काउंट मत करिएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं सौ शब्द प्रति मिनट।
चलिए बढ़ती है हंड्रेड WPM की ओर, स्टार्ट करेंगे कुछ टाइम बाद। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, इसका PDF आपको मिल जाता है फेसबुक ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में और Telegram चैनल पे, तो आप जहां चाहें वहां से प्राप्त कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त अगर आप इन पे नहीं जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका PDF मिल जाएगा, ठीक है, तो वहाँ से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हंड्रेड WPM की ओर, स्टार्ट करेंगे ठीक तीन सेकंड बाद। भारत में महिलाएं जिस समय घर के चूल्हे चौके में व्यस्त रहा करती थीं, उस समय हरियाणा के अंबाला की सुषमा स्वराज जी ने अपनी एक अलग पहचान बनाई थी। इंदिरा गांधी के बाद राजनीति में अपनी अलग पहचान बनाने वाली महिला नेताओं में सुषमा जी सबसे ऊपर रही हैं। सुषमा स्वराज ने राजनीति में जब जब कमान संभाली, उन्होंने पार्टी से अलग अपनी पहचान बनाई। मोदी सरकार के प्रथम कार्यकाल में वह विदेश मंत्री पद पर रहीं। इसके अलावा वो हरियाणा में सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री, सुप्रीम कोर्ट की वकील, दिल्ली की मुख्यमंत्री, नेता प्रतिपक्ष भी रह चुकी हैं। उन्होंने न जाने कितने भारतीयों को विदेशों से निकाला जो किन्हीं कारणों से बाहर के देशों में फंस गए थे। उनका कार्यकाल देश ही नहीं बल्कि मानवता को भी समर्पित था। सुषमा स्वराज जी का जन्म 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को अंबाला में हुआ था, जो कि उस समय पंजाब का हिस्सा था। उनके पिता का नाम श्री हरदेव शर्मा था, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सदस्य थे। इस वजह से उनके जीवन पर बचपन से ही संघ की विचारधारा का प्रभाव पड़ता रहा।
उनके सबसे प्रिय नेताओं में अटल बिहारी वाजपेयी जी रहे हैं। सुषमा जी ने राजनीतिक विज्ञान और संस्कृत में स्नातक की डिग्री ली। इसके बाद उन्होंने चंडीगढ़ में पंजाब यूनिवर्सिटी से एलएलबी की उपाधि प्राप्त की। संघ के प्रभाव के कारण वो एक कुशल वक्ता थीं। कॉलेज के समय में उन्हें कुशल वक्ता का सम्मान मिलता रहा। हरियाणा के भाषा विभाग द्वारा आयोजित एक राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में सुषमा जी ने लगातार तीन वर्षों के लिए सर्वश्रेष्ठ हिंदी स्पीकर पुरस्कार प्राप्त किया था। साथ ही साथ तीन वर्षों के लिए उन्हें एसडी कॉलेज की एनसीसी का सर्वश्रेष्ठ कैडेट भी घोषित किया गया था। सुषमा जी एसी वाली मेमोरियल घोषणा प्रतियोगिता में पंजाब विश्वविद्यालय की हिंदी में सर्वश्रेष्ठ स्पीकर भी बनी और उन्हें वहाँ यूनिवर्सिटी कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया। सुषमा जी ने बयानबाजी प्रतियोगिता, बहस, गायन, नाटक और अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों में कई पुरस्कार अपने नाम किए थे। सुषमा जी ने गवर्नर के रूप में भी कार्य किया है। वे सन 1990 से दो साल तक मिजोरम की गवर्नर रहीं। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2004 तक संसद की सदस्य रहीं। सुषमा स्वराज जी के द्वारा किए गए कार्यों के चलते इन्हें दो बार सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार भी मिला है। वह पहली और अब तक की एकमात्र महिला सांसद हैं जिन्हें यह पुरस्कार मिला है। साल 2018 में सुषमा जी को किडनी से जुड़ी बीमारी से जूझना पड़ा था। 10 दिसंबर को दिल्ली की एम्स में सुषमा जी का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ। किसी असंबित असंबंधित डोनर ने उन्हें किडनी दी और यह सर्जरी सफल रही। दिल का दौरा पड़ने के कारण 6 अगस्त 2019 को सुषमा जी सदा के लिए चिरनिद्रा में सो गईं। तो ये था 100 WPM और अब समय है 110 WPM का, जो कि आखिरी डिक्टेशन होगा। बस दो तीन दिन वेट कीजिए, आपको फिर से 120 WPM मिलेगा, क्योंकि अभी थोड़ा सा समस्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं 110 WPM। स्टार्ट करेंगे ठीक तीन सेकंड बाद।
भारत में महिलाएँ जिस समय घर के चूल्हे चौके में व्यस्त रहा करती थीं, उस समय हरियाणा के अंबाला की सुषमा स्वराज जी ने अपनी एक अलग पहचान बनाई थी। इंदिरा गांधी के बाद राजनीति में अपनी अलग पहचान बनाने वाली महिला नेताओं में सुषमा जी सबसे ऊपर रही हैं। सुषमा स्वराज ने राजनीति में जब जब कमान संभाली, उन्होंने पार्टी से अलग अपनी पहचान बनाई। मोदी सरकार के प्रथम कार्यकाल में वह विदेश मंत्री पद पर रहीं। इसके अलावा वो हरियाणा में सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री, सुप्रीम कोर्ट की वकील, दिल्ली की मुख्यमंत्री, नेता प्रतिपक्ष भी रह चुकी हैं। उन्होंने न जाने कितने भारतीयों को विदेशों से निकाला जो किन्हीं कारणों से बाहर के देशों में फंस गए थे। उनका कार्यकाल देश ही नहीं बल्कि मानवता को भी समर्पित था। सुषमा स्वराज जी का जन्म 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को अंबाला में हुआ था, जो कि उस समय पंजाब का हिस्सा था। उनके पिता का नाम श्री हरदेव शर्मा था, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सदस्य थे। इस वजह से उनके जीवन पर बचपन से ही संघ की विचारधारा का प्रभाव पड़ता रहा। उनकी सबसे प्रिय नेताओं में अटल बिहारी वाजपेयी जी रहे हैं। सुषमा जी ने राजनीतिक विज्ञान और संस्कृत में स्नातक की डिग्री ली। इसके बाद उन्होंने चंडीगढ़ में पंजाब यूनिवर्सिटी से एलएलबी की उपाधि प्राप्त की। संघ के प्रभाव के कारण वो एक कुशल वक्ता थीं। कॉलेज के समय में उन्हें कुशल वक्ता का सम्मान मिलता रहा। हरियाणा के भाषा विभाग द्वारा आयोजित एक राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में सुषमा जी ने लगातार तीन वर्षों के लिए सर्वश्रेष्ठ हिंदी स्पीकर पुरस्कार प्राप्त किया था। साथ ही साथ तीन वर्षों के लिए उन्होंने एसडी कॉलेज की एनसीसी का सर्वश्रेष्ठ कैडेट भी घोषित किया गया था। सुषमा जी एसी वाली मेमोरियल घोषणा प्रतियोगिता में पंजाब विश्वविद्यालय की हिंदी में सर्वश्रेष्ठ स्पीकर भी बनी। उन्हें वहाँ यूनिवर्सिटी कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया। सुषमा जी ने बयानबाजी प्रतियोगिता, बहस, गायन, नाटक और अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों में कई पुरस्कार अपने नाम किए थे।
सुषमा जी ने गवर्नर के रूप में भी कार्य किया है। वे सन 1990 से दो साल तक मिजोरम की गवर्नर रहीं। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2004 तक संसद की सदस्य रहीं। सुषमा स्वराज जी के द्वारा किए गए कार्यों के चलते इन्हें दो बार सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार भी मिला है। वह पहली और अब तक की एकमात्र महिला सांसद हैं जिन्हें यह पुरस्कार मिला है। साल 2018 में सुषमा जी को किडनी से जुड़ी बीमारी से जूझना पड़ा। 10 दिसंबर को दिल्ली के एम्स में सुषमा जी का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ। किसी असंबंधित डोनर ने उन्हें किडनी दी और यह सर्जरी सफल रही। दिल का दौरा पड़ने के कारण 6 अगस्त 2019 को सुषमा जी सदा के लिए चिर निद्रा में सो गईं। तो ये था 110 वर्ड पीएम। आई होप आपने लिखा होगा, क्योंकि आउटलाइन आपको पहले से मिल चुके हैं। और कोई कठिन शब्द है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी प्रैक्टिस करते रहिए, डिक्टेशन अच्छी लिख सकते हैं आप। कोई कुछ लोग होते हैं जिनको नई डिक्टेशन लिखने में तकलीफ़ होती है, कुछ क्या ज़्यादातर लोग होते हैं। तो पहले आउटलाइन इसलिए दिए जाते हैं ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए और फिर आपको डिक्टेशन के शब्द नए ना लगें। तो आई होप डिक्टेशन आपको पसंद आ रही होगी, तो लाइक कर दीजिए और एक शेयर करके अपने मित्रों को बताइए और बाकी कमेंट करके अपने सुझाव और सवाल हम तक भेजते रहिए। मिलते हैं जल्द ही।